नमस्कार दोस्तों, Zaika Special में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बताने जा रही हूँ पालक चिकन, जो आपको बहुत ही पसंद आएगी और ये हेल्दी भी है। जो लोग पालक नहीं पसंद करते वो ज़रूर पसंद करने लगेंगे अब। तो चलिए हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो कढ़ाई को मैंने पहले से यहाँ पे गर्म कर ली हूँ यहाँ पर, और यहाँ पे 100 ग्राम मैं सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ और अच्छे से इसे हम तेल को गर्म कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे एक पिंच यहाँ पे मेथी को ली हूँ फोरन के लिए, एक हरी मिर्च तीखे के लिए आप स्वाद अनुसार अपना ले सकते हैं। और यहाँ पे मैं पाँच कली लहसुन और एक टुकड़ा अदरक को काट के डाली हूँ, जिससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है चिकन में। तो इस तरह से फ़ौरन में इसे भी डाल रही हूँ मैं। और यहाँ पे मैं तीन प्याज मीडियम साइज का प्याज को नॉर्मल मैं काट के इस तरह से डालकर हल्का सा मैं इसे ब्राउन कर लूँगी। और ये हमारा प्याज जो है वो हल्का ब्राउन हो गया है। और यहाँ पे मैं इसमें चिकन को ऐड करूँगी और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे हम। तो इस तरह से मिक्स करके हम इसे एक से दो मिनट के लिए हम इसे ढककर पका लेंगे। तो ये एक से दो मिनट हमारा चिकन पक गया है और यहाँ पे इसे हम अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे सभी मसालों को मैं ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर और यहाँ पे मैं लाल देगी, लाल कसूरी मिर्च का इस्तेमाल की हूँ कलर के लिए। और इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे और गरम मसाला आधा चम्मच और सभी को अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लूँगी यहाँ पर मैं। और एक बार फिर से हम एक से दो मिनट के लिए इसे ढककर मैं पका लूँगी। तो एक से दो मिनट हो गया है और हम मसाले जो हैं काफ़ी हद तक अच्छे ये भून गए हैं यहाँ पर और पक गए हैं। तो ये इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे। और फिर इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार एक चम्मच, टमाटर एक बड़े साइज का मैं ली हूँ, नॉर्मल काट कर बिल्कुल इस तरह से डाल लूँगी। और इसी तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स करके फिर से एक से दो मिनट के लिए मैं ढक कर इसमें पका लूँगी। या पानी बिल्कुल भी मैं इसमें ऐड नहीं की हूँ। वो पानी प्याज और सभी मसालों से वो काफ़ी अच्छा चिकन से भी पानी वो निकल रहा है उसमें से तो उसी से वो काफ़ी अच्छा हद तक पक रहा है वो। और यहाँ पे देखिए एक से दो मिनट होने के बाद इसे मैं फिर से यहाँ पे चला ली हूँ। और यहाँ पे मैं सौ ग्राम पालक को ली हूँ काट कर, बारीक कटी हुई पालक है यहाँ पे सौ ग्राम। और इसे अच्छे से हम इसमें डाल लूँगी और जो काफ़ी हेल्दी भी होता है, बच्चों बच्चे जो भी नहीं खाते हैं पालक, बड़े हो या बच्चे, वो ज़रूर इस रेसिपी को देखने के बाद पालक से ज़रूर वो प्यार कर लेंगे बिल्कुल और बिल्कुल पालक को पसंद करेंगे वो खाना। तो इसी तरह से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फिर से हम इसे ढककर पका लेंगे। तो आज की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर ले ताकि नई नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलती रहे। तो एक से दो मिनट के बाद देखिए हमने यहाँ पे इसे फिर से यहाँ पे मैं चला ली हूँ यहाँ पे। तो ये हमारा जो चिकन है काफ़ी अच्छा ये पक गया है। पालक से भी पानी काफ़ी अच्छा इसमें उससे निकला है और इसे हम फिर से ढक देंगे। और मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ आप शेयर करें। कमेंट में लिख के ज़रूर बताएँ कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और चिकन जो है बिल्कुल हमारा पककर ये रेडी हो गया है। और इसमें मैं एक चम्मच बटर का इस्तेमाल करूँगी जिसका टेस्ट काफ़ी अच्छा इसमें आता है। जो पालक और चिकन है तो इसमें बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है बटर डालने से। और एक बॉल में मैं इसे इस तरह से चला के अच्छे से ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो तब तक के लिए आप मेरी रेसिपी को ट्राई करें और नई नई रेसिपी के लिए मैं फिर से आती हूँ। Thank you. Bye bye.